हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा और इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि Chartink Screener से ऑटोमेशन ट्रेडिंग कैसे करते हैं। पहले ही मैं दो तीन वीडियो डाल चुका हूँ Chartink Screener पे और आप उस प्लेलिस्ट को देख सकते हो। हमारे यूट्यूब चैनल पे जाओगे और Chartink के प्लेलिस्ट खोलोगे तो आपको दो तीन वीडियो मिल जाएगी। बट ये वीडियो बनाने का पर्पस मेरा डिफरेंट है। अब मेरे पास ऐसे भी यूज़र आ रहे हैं जो कि हमारे प्रोडक्ट को जानते ही नहीं कि हम करते क्या हैं। अब उनके लिए वो वीडियो काम नहीं आ रही क्योंकि वो समझ ही नहीं पा रहे मैंने उन्हें समझाया क्या है। पर जो पहले से हमारे साथ ऑटोमेशन ट्रेडिंग कर रहे थे वो इजीली इस चीज़ को कैच कर चुके हैं कि ऑटोमेशन ट्रेडिंग Chartink से होगी कैसे। तो ये वीडियो काफ़ी लेंथी बनने वाली है क्योंकि इसके अंदर मैं एज आ ये अज्यूम करके चलूँगा कि आपको Chartink आता है और अपने सॉफ्टवेयर को के बारे में बताऊंगा और उसको मर्ज कैसे करते, कैसे काम करता है, ये डीपली आपको बताऊंगा। तो ये वीडियो काफ़ी लेंथी बनने वाली है। तो अगर आप Chartink को जानते हो और हमारे सॉफ्टवेयर को नहीं जानते तो ये वीडियो आपके काम की है। अदरवाइज जो मैंने दो तीन वीडियो डाल रखी है प्लेलिस्ट में, आप उनको देख सकते हो। तो सबसे पहले आ जाते हैं हम नेक्स्ट लेवल वेबसाइट पे। ये वेबसाइट है और इस वेबसाइट पे ऑटोमेशन ट्रेडिंग कराई जाती है इंटरनेशनल मार्केट में भी और इंडियन मार्केट में भी। जो Chartink सॉफ्टवेयर है वो इंडियन मार्केट के लिए है और इंडियन मार्केट के अभी हम कुछ ही एक्सचेंज सपोर्ट करते हैं जो Chartink से चल रहे हैं। वो कैसे पता चलेगा मैं आपको बता दूंगा। सबसे पहले आपको इस पेज पे आ जाना है। इस पेज पे आने के बाद आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको आपका यूजर नेम शो होगा। यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, मैं ओपन करके दिखा देता हूँ, आप पहुंच जाओगे डैशबोर्ड पे। जैसे आप डैशबोर्ड पे पहुंचोगे, जितने भी आपको ब्रोकर के नेम दिख रहे हैं, कंपनी नेम दिख रहे हैं, इन सारे ब्रोकर को हम सपोर्ट करते हैं कि हाँ आप इस पे ऑटोमेशन ट्रेडिंग कर सकते हो। बट Chartink के लिए अभी ये सारे अवेलेबल नहीं है, कुछ अवेलेबल है। वो कैसे आपको करना है मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ी देर में बताऊंगा। अभी स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। और जैसे मैंने बताया कि वीडियो लंबी बनने वाली है तो आपको ध्यान से देखनी पड़ेगी। जैसे आप इस पे आ गए, इस पे आने के बाद सबसे पहले तो आपको जाना है क्रेडेंशियल के पेज पे। मैं आपको ले चलता हूँ। यहाँ जाओगे, राइट साइड में जाओगे क्रेडेंशियल। क्रेडेंशियल में जाने के बाद आपको अपने ब्रोकर की एपीआई ऐड करनी है। हर वीडियो की, हर ब्रोकर की एपीआई ऐड करने की वीडियो मैं पर्टिकुलर बना चुका हूँ। आप मुझे WhatsApp कर देना, टेलीग्राम कर देना, वो वीडियो मैं पर्टिकुलर दे दूंगा आपको। और कि एपीआई कैसे ऐड करते हैं या की कैसे लेते हैं। फिर भी मैं आपको थोड़ा सा बेसिक बता देता हूँ। एपीआई ऐड करना, की लेना वीडियो के अंदर बता रखा है, आप उस चीज वीडियो को देख सकते हो। सपोज मानो मैं एलेक्स ब्लू पे काम कर रहा हूँ, तो मेरे पास एलेक्स ब्लू पे मैं इस पर क्लिक करूंगा, एलेक्स ब्लू। यहाँ पर मैं अपना एक कस्टम नेम डालूंगा, मैं एक्स वाई जेड डाल देता हूँ। यहाँ अपना जो मेरे को एलेक्स ब्लू सीक्रेट की देगा वो डालूंगा, सॉरी एपीआई की देगा वो डालूंगा, और यहाँ पर मैं सीक्रेट की डालूंगा और सेव कर दूंगा। जैसे मैं सेव करूंगा, ये मेरे सामने रीसेट कर देता हूँ आपके सामने, एक सेकेंड। जैसे मैं सेव करूंगा ये मेरे सामने नीचे क्रेडेंशियल बन के आ जाएगी। एक बार पेज को रिफ्रेश कर देता हूँ आपके सामने।
इस तरीके से क्रेडेंशियल बन के आ जाएगी। आप देख सक-, देख रहे हो ये मेरा कस्टम नेम है जो मैंने दिया था और ये मेरी की वगैरह है जो मैंने दी थी। आपको डेली क्या करना है, सबसे पहले अपनी एपीआई कनेक्ट करनी है। सबसे पहले आप अपना ब्रोकर लॉगिन करोगे, जैसे मैंने ये कर रखा है। उसके बाद आप इधर जाओगे और कनेक्शन के बटन पे क्लिक करोगे। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक पेज शो होगा जो कि इस तरीके से शो होगा, सक्सेसफुली कनेक्टेड टू एपीआई। अब इसका यूज क्या है मैं बता दूं। ये क्या है कि इंडियन मार्केट के अंदर यहाँ पर डेली एपीआई कनेक्ट करनी पड़ती है। ये आपको एक टोकन देते हैं, उस टोकन के अकॉर्डिंग आप पूरे सेशन डे आप एपीआई पे ऑर्डर डाल सकते हो ऑटोमेशन के जरिए, मतलब एपीआई के थ्रू आप ऑर्डर डाल सकते हो पूरे से, पूरे ट्रेडिंग सेशन। तो वो एक बार लेना होता है और वो वन, वन डे के लिए वैलिड होता है। तो session token after seven o'clock आप ले सकते हो, मॉर्निंग में सुबह सात बजे के बाद आप ले सकते हो। उसके बाद वो पूरे ट्रेडिंग सेशन वैलिड होता है। अगर रात को आप सात बजे से पहले ले लेते हो, जैसे पाँच बजे चार बजे, तो क्या कई बार क्या होता है वो काम नहीं करता, इसलिए आफ्टर सेवन ओ क्लॉक लोगे तो वर्क करेगा। तो ये चीज़ तो मैंने आपको क्लियर कर दी। जब आप टोकन ले लेते हो, टोकन लेने के बाद अब आपकी एपीआई कनेक्ट होगी, अब आप ऑर्डर लगा सकते हो। वैसे तो हम ट्रेडिंग जो कराते हैं वो Tradingview से कराते हैं, तो Tradingview से ऑर्डर आते हैं और ऑर्डर लग जाते हैं। बट अभी बात हो रही है Chartink Screener की। तो अब आपका ये पेज कंप्लीट हो गया। उसके बाद आप दोबारा डैशबोर्ड पे जाओगे। डैशबोर्ड पे जाने के बाद जो Chartink के लिए दो चीज़ें यहाँ जरूरी है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तीन चीज़ें जरूरी हैं। पहली चीज़ है ये Chartink वेबहुक। ये अब मैं जैसे मैंने आपको बोला कि आप Chartink को यूज़ करना जानते हो, मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूँ कि Chartink आपको परफेक्टली आता है। अगर नहीं आता तो यूट्यूब पे वीडियो देख लेना, क्योंकि मुझे भी Chartink यूज़ करना नहीं आता, मैं भी आप ही की कैटेगरी में आता हूँ। तो Chartink के लिए जो वेबहुक यूआरएल है वो आपको यहाँ से यूज़ करना है। सेकंड थिंग, जो Chartink का पेज है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये Chartink एल्गो, एल्गो लिखा है, आप जैसे इस पर क्लिक करोगे Chartink का ये पेज ओपन हो जाएगा। अभी इसके बारे में बताऊंगा मैं आपको। दूसरा, दोबारा आप डैशबोर्ड पे जाओगे, यहाँ पर आपको दिखेगा सेंटेक्स और सेंटेक्स जनरेटर। आप सेंटेक्स जनरेटर को ओपन करोगे, ये तीन चीजें हैं जो आपके काम की है। सेंटेक्स जनरेटर में आपको वो ब्रोकर दिख जाएंगे जिनसे आप Chartink पे ऑर्डर लगा सकते हो, जैसे कि एलेक्स ब्लू पे ऑर्डर लगा सकते हो, Fyers पे लगा सकते हो, Samco पे लगा सकते हो। कुछ दिनों बाद एंजल ब्रोकिंग आ जाएगा, दो एक हफ्ते में एंजल ब्रोकिंग आ जाएगा। उसके बाद आप Zerodha और Upstox आफ्टर वन मंथ बाद आ जाएगा। तो इन, इन छः सात ब्रोकर पे आप Chartink से ऑर्डर लगा सकते हो। अभी के लिए ये तीन है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। आज की डेट आप नोट कर सकते हो, एक फरवरी है। अच्छा, अब हम चलते हैं डैशबोर्ड पे। डैशबोर्ड पे मैंने इसके बारे में बता दिया। इधर से ऑर्डर जनरेट होते, पहले इस पेज के बारे में आपको बता दूं, क्योंकि आप तो नए हो, आपको पता ही नहीं है पेज क्या है। इसे हम, इस पेज को हमने नाम दिया सेंटेक्स जनरेटर। सेंटेक्स क्या होता है, जो भी हमें चीज करनी है उस चीज को हम जनरेट करते हैं एज अ सेंटेक्स की फॉर्म में कि हम करना क्या चाहते हैं। एज ए एग्जाम्पल के लिए आप एलेक्स ब्लू पे काम कर रहे हो, मैं मान लेता हूँ आप एलेक्स ब्लू पे काम कर रहे हो, तो आप एलेक्स ब्लू पे क्लिक करोगे तो ये आपको वैरायटी शो कर रहा है कि आप किस किस टाइप के ऑर्डर लगाना चाहते हो। अगर आपका ब्रोकर वो सारे ऑर्डर सपोर्ट करता है कि सपोर्ट करता है कि भाई वो रेगुलर कवर ब्रैकेट, तो आप वो ऑर्डर बना सकते हो। एज एग्जाम्पल के लिए मैं दिखा देता हूँ। सपोज मानो आप रेगुलर ऑर्डर लगाना चाहते हो, तो आपको करना क्या है, इस पर रेगुलर पे क्लिक करना है। जैसे आप रेगुलर पे क्लिक करोगे ये आपसे सिंबल मांग रहा है। अभी सिंबल के लिए मैं ए डाल देता हूँ, एज ए एग्जाम्पल के लिए ए डाल दिया मैंने, ई डाल देता हूँ, एग्जाम्पल के लिए ई डाल दिया। उसके बाद ये आपसे पूछ रहा है भाई कौन सा एक्सचेंज है, ये जो सिंबल है वो किस एक्सचेंज में आता है। आपने डाल दिया एनएससी। कितनी क्वांटिटी लेना चाहते हो, आपने डाल दिया एक क्वांटिटी बाय करना चाहते हो, बाय करना चाहते हो सेल, ये सारी चीजें आपको खोल के दे रहा है। बाय कौन सा ऑर्डर लगाना चाहते हो, मार्केट, लिमिट्स, एसएलएम, सारी चीजें कर सकते हो, पर अभी हमने मार्केट चूज कर लिया। कौन सा प्रोडक्ट टाइप है, इंट्राडे में लेना चाहते हो, डिलीवरी में लेना चाहते हो, नॉर्मल में लेना चाहते हो। कई चीज होती है जैसे कि Option वगैरह वो नॉर्मल में आते हैं और जो इक्विटी वगैरह वो सीएनसी में आती है। इधर तीन Option है, मैं इंट्राडे कर देता हूँ। इसके बाद ये पूछ रहा है, बता रहा है कि आप जनरेट कोड कर सकते हो, आपने सारी चीजें फिलअप कर दी। जैसे आप जनरेट कोड करते हो ये आपका सेंटेक्स जनरेट हो गया। इस सेंटेक्स को आप Tradingview से भी ट्रिगर करा सकते हो और आप chartink प्लेटफॉर्म से भी ट्रिगर करा सकते हो। I hope आपको पता चल गया होगा इस पेज का, का क्या काम है। फिर से मैं इस पर क्लिक करता हूँ, एलेक्स ब्लू पे जैसे क्लिक करूंगा ये रीसेट हो जाएगा। आप इस तरीके से कई तरीके के ऑर्डर बना सकते हो, रेगुलर, कवर, ब्रैकेट, कैंसल, मतलब जो पेंडिंग ऑर्डर है उन्हें कैंसिल करना, एग्जिट ऑर्डर जो आपने पोजीशन ले रखी है उसे एग्जिट करना, अल्टरनेटिव सिंबल, ये आपके किसी काम नहीं आएगा अगर आप chartink प्लेटफॉर्म यूज कर रहे हो। ये Tradingview के लिए बना रखा है, ऑटो स्ट्राइक प्राइस के लिए। फुल्ली एल्गो, फुल्ली एल्गो का मतलब ये कि पुरानी पोजीशन क्लोज हो, नई पोजीशन ऐड हो। अगर आपकी कोई ओल्ड पोजीशन है, प्रीवियस पोजीशन है, उसे क्लोज करें, नई पोजीशन ऐड हो। स्ट्रैटेजी ये भी Tradingview के लिए बना रखा है, ये भी आपके किसी काम नहीं आएगा अगर आप chartink यूज कर रहे हो। ऑटो स्ट्राइक प्राइस, ये Option के लिए कि ऑटो स्ट्राइक प्राइस जो इंडेक्स का प्राइस चल रहा होता है उससे ऑटो स्ट्राइक प्राइस पे आपके ऑटोमेटिक Option बाय सेल होते हैं। इन सब की मैंने वीडियो बना रखी है अकॉर्डिंग टू Tradingview, पर ये मैं जो बना रहा हूँ ये बना रहा हूँ chartink के लिए। तो chartink के लिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, ये छः चीज़ें आपके काम आ सकती है। बाकी alternative symbol, strategy, auto strike price, ये chartink में आपके किसी भी काम नहीं आएगा। पर अगर आप इसे यूज़ करना चाहते हो आ, अपने हिसाब से तो आप इसे कर सकते हो, ऐसा नहीं है अगर मैं इसे यूज़ करने बैठूंगा तो मैं कर सकता हूँ, बट आप इसे यूज़ नहीं कर सकते और I think इसका कोई काम भी नहीं है वहाँ पर। तो ये मैंने आपको बता दिया सेंटेक्स जनरेट करता है। सेंटेक्स क्या होता है, जो आप करना चाहते हो, आप बाय करना चाहते हो, सेल करना चाहते हो, क्या स्टॉप लॉस लेना चाहते हो, क्या टेक प्रॉफिट लेना चाहते हो, ये सारी चीज़ें, ये चीज़ें आप यहाँ जनरेट करते हो। अभी इस पेज का यूज बताऊंगा। अब आ जाते हैं हम डैशबोर्ड पे। मैंने जैसे आपको बताया था algo trading, algo trading जैसे, सॉरी chartink एल्गो, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे chartink का डैशबोर्ड खुल जाएगा। यहाँ पर हमने तीन सेशन दिए, तीन सेक्शन दिए हैं। पहला दे रखा है स्टॉक लिस्ट, दूसरा दे रखा है ऐड सेंटेक्स, तीसरा दे रखा है जो आप वहां से रिक्वेस्ट भेजोगे वो यहाँ पर आएगी। तो अभी आपको मैं दिखाऊंगा कि ये सारी चीज़ें कैसे होती है और लाइव ऑर्डर भी दिखाऊंगा और स्कैनर भी बनाऊंगा। सबसे पहले हम इस चीज़ को समझ लेते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये आपसे पूछ रहा है कि आप एक यहाँ पर सिंबल ऐड करो। अब आपको वो सिंबल ऐड करने जिन पे आप काम करना चाहते हो। जैसे कि Chartink ने आपको एसबीआई भेजा, पर एलेक्स ब्लू पे आपको ऑर्डर लगाने के लिए एसबीआई नहीं चलेगा, उसे हमें Tradingview की ही फॉर्म में भेजना पड़ेगा। Tradingview किस सिंबल में मांगता है, तो जैसे ट्रेड सॉरी एलेक्स ब्लू किस सिंबल में मांगता है, तो एलेक्स ब्लू क्या है कि जो सिंबल होता है उसको इंस्टीट्यूट इंस्ट्रूमेंट टोकन में लेता है। एज एग्जांपल आप एसबीआई भेजते हो तो हम अगर एसबीआई भेजेंगे एलेक्स ब्लू को तो ऑर्डर नहीं लगाएगा, हमें उसे भेजना पड़ेगा थ्री जीरो फोर फाइव, ये उसका एक कोड है एसबीआई का, जिससे ये ऑर्डर लग जाता है। तो आपको ऐसे यहाँ पर अपनी लिस्ट बनानी होती है। लिस्ट बनाने के लिए मैं क्या करता हूँ, एक पेज खोल लेता हूँ, वन सेकेंड, एक पेज खोल लेता हूँ आपके लिए, न्यू फाइल। और ये मैंने न्यू फाइल खोली और यहाँ पर मैं उस सेंटेक्स को ले आता हूँ। जैसे एग्जांपल के लिए जो मैंने कोड आप, आप देख रहे थे, आपको एक है ना लिस्ट बनानी पड़ेगी। लिस्ट कैसे बनाओगे, आपने अभी तक देखा था इस तरीके से एक जेसन कोड, इसे हमारी लैंग्वेज में कहते हैं जेसन कोड। तो मैंने जेसन कोड कर दिया। तो इसके अंदर मैंने बताया कि Chartink एसबीआई भेजेगा तो उसे हम रिप्लेस कर देंगे थ्री जीरो फोर में। ऐसे आप अपनी लिस्ट बना सकते हो। ये जेसन कोड है, मैंने ऊपर एक लिस्ट बना रखी है सात सिंबल की, और ये आपको मिलेगा कैसे ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ये आपको मिलेगा कैसे कि ये एसबीआई को थ्री जीरो फोर जीरो कहते हैं, आईओसी को वन सिक्स टू फोर कहते हैं, ये कैसे मिलेगा ये भी बता देता हूँ आपको। आप इधर जाओगे, ये एलेक्स ब्लू के लिए Fyers के लिए अलग होता है। आप इधर आओगे, इधर जाने के बाद आप ब्रोकर सिंबल पे जाओगे, ब्रोकर सिंबल पे जाने के बाद आपको यहाँ पर ब्रोकर की लिस्ट मिलेगी, जो जैसे फर्स्ट एलेक्स ब्लू है, Fyers है, Samco है, एंजल ब्रोकिंग है। तो जैसे एलेक्स ब्लू में अगर हम एसबीआई टाइप करेंगे, एस बी I N, तो ये बताएगा कि भाई एसबीआई को सिंबल एसबीआई को एलेक्स ब्लू ये बोलता है। ऐसे आप आई आईओसी टाइप करोगे तो आईओसी को ये बता देगा, आईओसी कि आईओसी को दिखा देता हूँ मैं आपको, ये रहा हमारे पास आईओसी, आईओसी को एलेक्स ब्लू ये बोलता है, मतलब जो कॉल करता है एलेक्स ब्लू वो ये करता है। तो इस तरीके से आप चीज़ों को रिप्लेस करोगे। मैं अब कोडिंग फाइल पे आ जाता हूँ दोबारा से। तो मैंने पहले से एक जेसन कोड बना रखा है, इस तरीके से आपको ये कोड बनाना है अपने अकॉर्डिंग। सपोज मानो आप Nifty फिफ्टी के स्टॉक पे काम कर रहे हो, तो Nifty फिफ्टी की पचास स्टॉक की लिस्ट आपको पहले बनानी है, जो Chartink जिसको जो बोलता है, जैसे Chartink एसबीआई को एसबीआई बोल रहा होगा, एचडीएफसी को एचडीएफसी बोल रहा होगा, एंड उसे रिप्लेस करना है एलेक्स ब्लू से कि भाई एलेक्स ब्लू से क्या बोलता है, जिससे कि आपका ऑर्डर सही चली जाए। तो अभी के लिए हम ये कोड उठाते हैं, पूरा का पूरा कॉपी कर लेते हैं और इस कोड को हम Chartink जो एल्गो होता है इधर डाल देते हैं। जैसे मैं इधर डालूंगा, आप एक चीज नोटिस करना कि अभी इधर एसबीआई है, अगर मैं कैंसिल करता हूँ, ये देखिए यहाँ पर S B I equal three zero four five है, तो ये एक ही सिंबल है। मैं इधर गया और मैं क्या करता हूँ, इसको रिप्लेस कर देता हूँ। इस कोड को मैंने रिमूव करा एंड इस कोड को डाला जेसन के एंड सेव करा। जैसे मैं सेव करूंगा ये कोड अब इतने सेंटेक्स में आ गया, जितने मैंने सेंटेक्स डाले उतने सेंटेक्स हो गए। ऐसे आप काफी लंबी लिस्ट बना सकते हो। ये तो क्लियर हो गया। उसके बाद आपको करना क्या है, उसके बाद आपको यहाँ पर ऐड सेंटेक्स करना है। ऐड सेंटेक्स के लिए आप क्या करोगे कि आप करना क्या चाहते हो, जो जैसे Chartink आपको इस, स्कैन करके कुछ स्टॉक देता है तो उनमें करना क्या चाहते हो। तो इसके लिए हम फिर से है ना इधर जैसे आपको दिखाया था मैं सेंटेक्स जनरेट पे जाओगे तो सेंटेक्स जनरेट मैंने यहाँ खोल रखा है, दिखा देता हूँ आपको। आई थिंक मैंने बंद कर दिया, मैं दोबारा खोल देता हूँ, न्यू टैब पे खोल देता हूँ, ये खुल गया। ये सेंटेक्स जनरेट है। अब एलेक्स ब्लू के पे हम क्लिक करेंगे और हम बोलेंगे कि भाई हम ऑर्डर लगाना चाहते हैं। तो ऑर्डर कौन सा लगाना चाहते हो, रेगुलर ऑर्डर लगाना चाहते हैं, जब भी हमारे वहां से वो आए, स्कैनर से अलर्ट्स आए, और किस इंस्ट्रूमेंट टोकन में लगाना चाहते हो सिंबल। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, आपको किसी भी सिंबल का नाम नहीं डालना, इंस्ट्रूमेंट टोकन का नाम नहीं डालना, क्योंकि आप ऑलरेडी यहाँ पर डाल चुके हो। बस आपको यहाँ एक कोड डालना है, इसमें आपको लिखना है C T S. C T S का मतलब होता है कस्टम ट्रेडिंग सिंबल। जो भी आपके कस्टम ट्रेडिंग सिंबल आए हैं वो रिप्लेस हो जाएंगे इंस्ट्रूमेंट टोकन में जो आपने लिस्ट बनाई है। तो हमने ये डाल दिया। उसके बाद ऑर्डर कहाँ डालना चाहते हो, एनएससी में। क्वांटिटी क्या लेना चाहते हो, एक लेना चाहते हैं। बाय करना चाहते हो, सेल बाय करना चाहते हैं। ये अभी आपको रिप्लेस करना पड़ेगा, आप दोनों में से कोई भी चूज कर सकते हो, क्योंकि हम जो चीज करने जा रहे हैं उसके अंदर क्या है कि जब बाय का सिग्नल आएगा, आपने सपोज मानो दो अलर्ट्स बना रखे हैं Chartink प्लेटफॉर्म पे, जब बाय का सिग्नल आएगा तो ऑटोमेटिक बाय कर ले, सेल का सिग्नल आएगा तो ऑटोमेटिक सेल कर ले। इस तरीके से हम चीजें करने जा रहे हैं। तो इसे हम रिप्लेस करेंगे। अभी आप कोई भी चूज कर सकते हो। अगर आप रिप्लेस नहीं करोगे तो ये ऑटोमेटिक जो आपने सेलेक्ट करा होगा वही करेगा। उसके बाद मार्केट ऑर्डर लगाना चाहते हैं, इंट्राडे जनरेट कोड, कोड हो गया हमारा जनरेट। इसे हम कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद हम फिर से जिस ये वीएस खोल लेते हैं और इस कोड को यहाँ रिप्लेस कर, पेस्ट कर देते हैं। ये सेंटेक्स कुछ इस तरीके से बना है। अब इसके अंदर देखो यहाँ पर बाय लिखा है, जहां पर बाय और सेल लिखा होगा उसको आपको क्या करना है, कैपिटल में ऑटो लिख देना है। ऑटो मैं लिख देता हूँ ऑटो। ऑटो का मतलब ये है कि जो भी अलर्ट्स आपका वहां Chartink प्लेटफॉर्म से आएगा वो डिसाइड करेगा कि आपको बाय करना है, सेल करना है। अभी आपको एग्जांपल दिखाऊंगा मैं। इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद आप Chartink पेज पे आओगे, ऐड सेंटेक्स करोगे और यहाँ डाल दोगे। यहाँ पर आप एक ही सेंटेक्स को एक्टिवेट कर सकते हो। तो जैसे मैंने सेंटेक्स को डाला, ये सेंटेक्स यहाँ पर आ गया और मैं इसे एक्टिवेट कर देता हूँ। एक्टिवेट जैसे करूंगा अब ये मेरा एक्टिवेट हो गया। अब जो भी Chartink प्लेटफॉर्म से मेरे पास अलर्ट्स आएंगे वो ऑर्डर ऑटोमेटिक लग जाएंगे। और कैसे लगेंगे मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं चलता हूँ Chartink प्लेटफॉर्म पे। ये मैं Chartink प्लेटफॉर्म पे पहुंच गया और Chartink प्लेटफॉर्म पे पहुंचने के बाद मैं वॉच लिस्ट पे जाता हूँ। एक मिनट, अलर्ट्स पे जाता हूँ, एक सेकेंड। मेरे पास कोई भी अलर्ट्स नहीं है तो मैं है ना क्रिएट स्कैन पे जाता हूँ और यहाँ पर मैं सबसे पहले अपने दो अलर्ट्स बनाता हूँ। आपके सामने ही दो अलर्ट्स बनाऊंगा, वेबहुक यूआरएल बाद में डालूंगा, आपको दिखाता हूँ। तो मैं दो अलर्ट्स बनाऊंगा, एक बाय का एक सेल का। तो मेरे को जैसे मैंने बताया मेरे को भी Chartink प्लेटफॉर्म यूज करना नहीं आता, मैं ये अज्यूम करके चल रहा था आपको Chartink प्लेटफॉर्म बहुत अच्छी तरीके से यूज करना आता है, तो आप अपनी कंडीशन डाल सकते हो। मेरे को एक छोटी सी नॉर्मल कंडीशन पता है और जिसका कोई बेनिफिट नहीं है, बस एज ए टेस्टिंग के लिए पता मैं आपके सामने शेयर कर देता हूँ। तो मैं यहाँ क्या करता हूँ, मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पर अपनी वॉच लिस्ट, मेरे को नहीं पता इससे क्या होगा, एंड क्रिएट पे क्लिक करता हूँ। यहाँ जाने के बाद मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ।
क्लोज, क्लोज से ग्रेटर देन कर लेता हूँ। ग्रेटर देन किससे कर लेता हूँ, नंबर से। नंबर के अंदर डाल देता हूँ ग्रेटर देन वन, कि अगर कोई भी स्टॉक एक रुपये से ज़्यादा क्लोज दे रहा है तो वो मेरी लिस्ट में आ जाए। ठीक है जी, मैंने ये कर लिया। अब मैं इसको स्कैन करता हूँ। स्कैन करने के बाद जो मैंने वॉच लिस्ट बनाई थी, इन पांच स्टॉक की बनाई थी और पांचों स्टॉक एक रुपये से ज़्यादा क्लोजिंग दे रहे हैं, तो ये मेरे, मेरे को जो अलर्ट्स आएगा उसके अंदर ये चीज़ आ जाएगी। अब मैं इधर क्या करता हूँ, मैं इसको नेम दे देता हूँ बाय। आपके सामने बाय दे दिया, आप कैपिटल स्मॉल कुछ भी दे दो और सबमिट कर देता हूँ। जैसे मैं सबमिट करूंगा ये मेरा एक आ, वो बन गई, वॉच लिस्ट बन गई। अब इस पर मैं क्रिएट अलर्ट्स कर देता हूँ। आपके सामने अलर्ट्स पे गया एंड यहाँ पर मैंने आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जो अलर्ट्स नेम है, अगर ऑटो आपने डाला है कि जब बाय आए बाय हो, सेल आए सेल हो, तो इसको चेंज करना है। यहाँ मैं लिख देता हूँ बाय, इसे रिप्लेस करके बाय लिखना है। कंडीशन का टाइम मैं वन मिनट लगा देता हूँ। एंड ये चीज़ें आपको अपने आप से सीखनी है किस तरीके से काम आता है। बस मैं डेस्कटॉप व्यू कर देता हूँ और इसे कर देता हूँ डुप्लीकेट। आप यूनिक एंड डुप्लीकेट का मतलब आप Chartink पे समझ लेना, मैंने जैसे बोला मुझे नहीं पता, और इसे सेव अलर्ट्स कर देता हूँ। जैसे सेव अलर्ट्स करता हूँ ये सेव हो गया। अभी मैंने वेबहुक यूआरएल नहीं डाला तो अलर्ट्स नहीं आएगा। इसी तरीके से मैं दूसरा बना लेता हूँ। इधर गया क्रिएट स्कैन पे एंड दोबारा से मैंने एक कंडीशन ली, ये भी मैं वॉच लिस्ट से ले लूँगा। इधर गया एंड इधर जाने के बाद मैंने यहाँ पर ले लिया क्लोज एंड इस टाइम ले लेता हूँ मैं लेस देन। लेस देन कितने से, ये ले लेता हूँ मैं डेढ़ सौ से लेस देन एंड ये मैंने लेस देन की कंडीशन डाल दी, डेढ़ सौ डाला था, वन फाइव जीरो, ये लेस देन की कंडीशन डाल दी। रन करता हूँ, रन में मेरे पास जो वॉच लिस्ट मैंने बनाई थी पांच स्टॉक की वॉच लिस्ट थी, जिसके अंदर से तीन स्टॉक ही मेरी वॉच लिस्ट में आ रहे हैं, मतलब जो डेढ़ सौ से नीचे चल रहे हैं क्लोजिंग दे रहे हैं वो तीन स्टॉक हैं, तो मेरे पास ये तीन ही जाएंगे। अब मैं क्रिएट अलर्ट्स कर देता हूँ, क्रिएट अलर्ट्स आपके सामने करने जा रहा हूँ, ओके करता हूँ, सेव। अच्छा ये सेव करने को कह रहे हैं, मैंने सेव करा। सेव करने के बाद इधर गया, इसको मैं सेल नाम दे देता हूँ आपके सामने, सबमिट कर देता हूँ। सबमिट करने के बाद मैं क्रिएट पे जाता हूँ। अब यहाँ पर आपको सेल देना पड़ेगा जिससे ऑटोमेटिक सेल और बाय हो। मैंने सेल कर दिया, वन मिनट कर दिया इसका टाइम फ्रेम भी, और इसके अंदर भी डुप्लीकेट कर देता हूँ। यूआरएल मैं अभी बाद में डालूंगा। तो मेरे दो अलर्ट्स बन गए। अलर्ट्स देखने के लिए आप रियल टाइम अलर्ट्स पे जाओगे और अलर्ट्स पे क्लिक करोगे तो आपको दिख जाएगा ये आपके दोनों अलर्ट्स बन गए हैं। और लास्ट टाइम रन नन है और लास्ट टाइम रन नन है, ये दोनों। और इसके अंदर थोड़ा सा एडिट करना पड़ेगा। मैं इसके इसको जाता हूँ, इस पर क्लिक करता हूँ और इसको कर देता हूँ मैं एडिट, क्योंकि मैंने इसके अंदर एक चीज़ गलत कर दी कि मेरे को डेस्कटॉप पे चाहिए नोटिफिकेशन एंड सेव। अब मैं दोबारा से जाता हूँ और आप देखोगे अलर्ट्स पे गया तो मेरे दोनों अलर्ट्स ऑन हो गए। ये आप देख सकते हो, एक बाय नाम से बना है, एक सेल नेम से बना है। अगर अलर्ट्स नेम देखोगे ये सही होने चाहिए, बाय और सेल। जो अलर्ट्स आएगा अगर आपने बाय सेल नहीं लिखा रिप्लेस करके तो ऑर्डर नहीं लगेगा आपका। तो मैं आपको बिल्कुल ही बिगनर समझ के समझा रहा हूँ।
कि जिससे आपको समझ आया। मेरे दोनों अलर्ट्स ऑन हो गए, बट अभी हो क्या रहा है कि ये अलर्ट्स हमारी साइट तक नहीं पहुंचा पा रहा। क्यों नहीं पहुंचा पा रहा? क्योंकि हमने है ना इसके अंदर वेबहुक यूआरएल नहीं डाल रखा। तो मैं आपके सामने इसके अंदर वेबहुक यूआरएल डालूंगा जिससे ये ऑर्डर हमारे पास पहुंचाएगा स्कैन करके, जो भी हमारे स्कैनर में आते हैं और वो ऑर्डर लग जाएंगे। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखा दूं, मैं एलेक्स ब्लू पे चलता हूँ, ऑर्डर में चलता हूँ, तो आप देखोगे कि जीरो कंप्लीट है, जीरो ट्रेड है। इसका मतलब मेरी आज कोई भी ट्रेड नहीं हुई और कोई भी ऑर्डर नहीं लगा। तो अब मैं चलूंगा अपने डैशबोर्ड पे। डैशबोर्ड पे जैसे मैंने बताया था ये Chartink वेबहुक है, इसको कॉपी कर लूंगा। जैसे मैं इसे कॉपी करूंगा वेबहुक यूआरएल हो गया कॉपी। ये आपका पर्सनल वेबहुक यूआरएल होता है, इसे आपको किसी को शेयर नहीं करना। उसके बाद मैं अपने Chartink डैशबोर्ड पे चलूंगा, मैं यहाँ पर चेक करूंगा, ये मैंने स्टेटस एक्टिवेट कर रखा है। It's mean कि जो भी मेरे Chartink प्लेटफॉर्म से सिग्नल आएंगे वो ऑर्डर इस इनके अंदर लग जाएगा, एक क्वांटिटी वगैरह वगैरह से लग जाएगा। अभी आपको दिखाता हूँ। उसके बाद जो भी रिस्पॉन्स आएगा Chartink से वो आपको यहाँ दिखेगा। अगर आप देखोगे तो लास्ट रिस्पॉन्स एक तारीख, इकतीस तारीख को आया था, आज एक तारीख है, तो आज हमने कोई भी टेस्टिंग नहीं करी तो कोई भी रिस्पॉन्स नहीं। ये रियल टाइम अपडेट होगा, आपको दिख जाएगा। आपने जो वॉच लिस्ट यहाँ बना रखी है उन्हीं में ऑर्डर लगेगा। सपोज मानो यहाँ पर मैंने जैसे अशोक लेलैंड, अशोक लेलैंड नहीं बना रखा, तो सपोज मानो अशोक का एक शेयर वहां से स्कैन होके आता है, पर हमारे पास तो लिस्ट ही नहीं है, तो ऐसे में क्या होगा, अशोक पे आपको ऑर्डर नहीं लगेगा। इसलिए आपको ये वॉच लिस्ट बनानी है, स्टॉक लिस्ट बनानी है, जिससे आपका स्टॉक वो रिप्लेस कर सके कि भाई वहां से अशोक आया है और अशोक की जो इंस्ट्रूमेंट टोकन है वो ये है। तो अभी मैंने है ना इसके अंदर तीन चार स्टॉक डाले हैं और आपके सामने अभी मैं शेयर करता हूँ। अब मैं चलता हूँ Chartink प्लेटफॉर्म पे, और Chartink प्लेटफॉर्म पे जाने के बाद पहले मैं बाय के अलर्ट्स पे जाता हूँ। बाय के ये अलर्ट्स आ रहे हैं अपने आप ही, सॉरी मैं दोबारा इस पर क्लिक करता हूँ, मैं बाय के अलर्ट्स में जाता हूँ और यहाँ मॉडिफाई पे क्लिक करता हूँ। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, इधर बाय होना चाहिए जब भी वो बाय करेगा। और यहाँ पर मैं अपना वेबहुक यूआरएल पेस्ट कर देता हूँ और सेव कर देता हूँ। जैसे मैं इसे सेव करूँगा ये सेव हो गया। अब मैं दोबारा जाता हूँ रियल टाइम पे और यहाँ अलर्ट्स पे क्लिक करता हूँ और सेल के अलर्ट्स पे जाता हूँ और यहाँ पर जाने के बाद मॉडिफाई अलर्ट्स करता हूँ। यहाँ पर भी अपना वेबहुक यूआरएल पेस्ट कर देता हूँ और सेव कर देता हूँ। अब मैंने सेव कर दिया है, दोनों चीज़ें सेव कर दी है। अब जो भी मेरे अलर्ट्स आएंगे ऑटोमेटिक मेरे ऑर्डर लगते रहेंगे। आपको दिखाने के लिए मैं डेमो दिखाता हूँ। यहाँ पर अभी आप देखिए कोई भी अलर्ट्स नहीं आया। जैसे वो वहां से अलर्ट देगा स्कैनर कि भाई आपके स्टॉक लिस्ट के अंदर ये स्कैन होके आए, उतने पे मेरे ऑर्डर लग जाएंगे। देखो ये एक रिक्वेस्ट आई है दो हज़ार इक्कीस दूसरा महीना और एक तारीख, तो ये स्टॉक पे मेरे ऑर्डर लग गए होंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ, इधर गया और इधर देखो ये मेरे दो ऑर्डर लग गए। ऑर्डर ये रिजेक्ट हो गए। रिजेक्ट होने का रीजन मैं आपको बता देता हूँ। रिजेक्ट होने का रीजन है कि मेरे पास फंड नहीं है, तो इसलिए रिजेक्ट हो गए। तो दो ऑर्डर आए थे और सेल हुए।
सेल क्यों है? क्योंकि मेरा सेल का अलर्ट ट्रिगर हुआ था। अगर आप देखोगे, मैं Chartink पे चलता हूँ, इधर प्लेटफॉर्म पे चलता हूँ, अगर आप रिस्पॉन्स देखना चाहते हो क्या आया, तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो रिस्पॉन्स में आपको दिखाएगा स्टॉक के अंदर एनटीपीसी आया था, आईओसी आया था, अशोक लेलैंड आया था। अशोक लेलैंड मेरे पास मैंने ऐड नहीं करा इसलिए ऑर्डर नहीं लगा। और ये जो अलर्ट्स नेम था, अलर्ट्स नेम आपको अगर मैं दिखाऊं, अलर्ट्स नेम ये देखोगे, अलर्ट्स नेम सेल है, तो इसलिए सेल हुए। इस तरीके से जितने भी अब वहां से ऑर्डर आएंगे ऑटोमेटिक मेरे ऑर्डर लगते रहेंगे। हम थोड़ी देर वेट करते हैं, वेट और देखते हैं कि कौन कौन से अलर्ट्स आ रहे हैं। और मैंने वैसे तो एक मिनट के टाइम फ्रेम में वो सारी चीज़ें लगाई हैं, और जैसे मैंने बताया कि मेरे को Chartink खुद यूज़ नहीं करना आता, मैं आपको दिखा देता हूँ। रियल टाइम अलर्ट्स पे गया एंड अलर्ट्स पे गया, तो यहाँ पर मैंने ये कंडीशन जो लगाई है एक मिनट के टाइम फ्रेम में लगाई है। और मुझे जैसे मैंने आपको बताया मेरे को खुद यूज़ नहीं करना आता। अच्छा, इन्होंने दे रखा है व्यू और अलर्ट्स ट्रिगर, यहाँ पर आप वो अलर्ट्स भी देख सकते हो जो ट्रिगर हो रहे हैं, बट मेरे को नहीं लगता ये प्रॉपर काम करता है, क्योंकि पहले जब हमने अलर्ट्स बनाए थे तो हमने वेबहुक यूआरएल तो डाला नहीं था, पर स्कैन लिस्ट के दिखा रहा था कि हाँ ये अलर्ट्स हुए हैं। तो ये वो चीज़ों को भी दिखाता है जो आपके पास भेजी नहीं है, पर आप देख सकते हो स्कैनिंग में कौन कौन से आए। तो अभी के लिए जो हमारे पास आया था, ए, कितने बजे आया था, तीन बज के इकतीस मिनट पे बाय भी आया, सेल भी आया, पता नहीं क्या है, पर हमारे पास जो पहुंचा है मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी तक एक ही सिग्नल, दूसरा सिग्नल भी पहुंच गया, ये देखिए एक दूसरा सिग्नल भी पहुंचा अभी की डेट में, तीन सिग्नल पहुंच गया। अगर एक दो तीन, अगर आप यहाँ देखोगे तो मेरे सात ऑर्डर लग चुके हैं, तीन मेरे बाय के अंदर आए होंगे, तीन स्टॉक, तो वो तीन स्टॉक पे ऑर्डर लग गए, सारे ऑर्डर रिजेक्ट होते रहेंगे ऑटोमेटिक। इस तरीके से आपकी ट्रेडिंग। ये दोबारा आया, देखो ये दोबारा तीन बाय का आया। अगर हम इधर जाएंगे तो इधर ले, जो लेटेस्ट आया ये वाला, ये बाय का होगा, आपको खोल के दिखा देता हूँ। इधर गया अलर्ट्स नेम बाय, तो इनने खुद ही बाय कर दिया। तो इस तरीके से काम करता है। अब मैं आपको एक चीज और बता दूं, वीडियो तो बहुत लंबी बन गई, तेईस मिनट की बन गई, दो चार मिनट और खींच दूंगा, पर जो इतनी डीपली मैंने आपको समझाया है आई होप आप समझ पा रहे होगे। एज अ बिगनर लेके चल रहा हूँ कि आपको हमारे प्लेटफॉर्म के बारे में पता ही नहीं है, जिन्हें पता वो इजीली ट्रेड कर पाएंगे। तो अब मैं आपको बता दूं, ये तो ऑर्डर जा रहे हैं, आप यहाँ देख सकते हो ऑर्डर जा रहे हैं, बट आपको अगर ऐसा करना हो, पहले मैं इधर जाता हूँ, इधर जाने के बाद मैं क्या करता हूँ, अलर्ट्स को ऑफ कर देता हूँ आपके सामने। इधर गया रियल टाइम पे, और रियल टाइम पे जाने के बाद अलर्ट्स पे गया, इसे ऑफ कर दिया जिससे ये अलर्ट्स ही ना भेजे। इस तरीके से भी आप ऑफ कर सकते हो, नहीं तो आप यहाँ जाके इसको भी इनएक्टिव कर सकते हो, जिससे कि आपके ऑर्डर वहां से वो भेजे भी तो हम ना लगाएं। तो ये चीजें हो गई। पर आपको एक चीज ध्यान रखनी है, आपका एपीआई कनेक्शन बना होना चाहिए, जो मैंने बना दिया है, पहले ही बना दिया था, आपके सामने इस वीडियो में ही बनाया था। ये जो सेंटेक्स बनाया था हमने, हमने बनाया था खाली बाय सेल करने का। हो सकता है कि आपको ऐसा कुछ करना हो जिससे कि जैसे आपके पास कोई पुरानी पोजीशन पहले से एक्टिवेट एक्टिव है। एज एग्जाम्पल के लिए मैं ये खोल लेता हूँ। सपोज मानो मेरे पास ये पोजीशन एनटीपीसी की बाय हो रखी थी। अब मैं चाहता हूं जब मेरा सिग्नल आए तो ये बाय पोजीशन मेरी क्लोज हो और सेल की पोजीशन मेरी लग जाए, जो भी सिग्नल आया उसके अकॉर्डिंग वो पोजीशन लग जाए। सो सपोज मानो मेरे पास सेल का अलर्ट्स आया तो सेल हो जाए और पुरानी पोजीशन क्लोज हो जाए। ऐसे के लिए आपको सेंटेक्स में जाके, ये मैं सेंटेक्स पे जाता हूँ, यहाँ पर आपको जाके फुल्ली एल्गो पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप फुल्ली एल्गो पे क्लिक करोगे तीन Option दे रहा है, आपको रेगुलर ऑर्डर लेना है। यहाँ हम डालेंगे C T S, C T S, जैसे मैंने बताया था सी टी एस का मतलब कस्टम ट्रेडिंग सिंबल है। एन एस सी क्वांटिटी वन कर देते एग्जाम्पल के लिए, बाय करना चाहते हैं मार्केट ऑर्डर, इसके अंदर मार्केट ही ऑर्डर है फुल्ली एल्गो के अंदर, एंड इंट्राडे जनरेट कोड। तो जैसे ये कोड जनरेट हुआ, इसके अंदर है ना आप देखोगे सी टी एस लिखा हुआ है, तो ये चीजें अपने आप ही रिप्लेस कर देगा। बस आपको एक चीज रिप्लेस करनी है, जहां पर भी बाय सेल लिखा है, इसके पूरे कोड के अंदर एक ही जगह बाय लिखा है और सेल लिख, सॉरी एक ही जगह बाय लिखा है। टी टी, टी टी का मतलब होता है ट्रांजेक्शन टाइप, जिसके अंदर हम बोल रहे हैं तुझे बाय करना है, पर आप इसे करोगे ऑटो। ऑटो का मतलब होगा कि जो अलर्ट्स आपका अलर्ट्स नेम है, जो ट्रेड, Chartink ने अलर्ट्स नेम भेजा है, जैसे उनने सेल भेजा है तो ऑटो में सेल डल जाएगा, अगर बाय भेजा है तो बाय डल जाएगा। तो इसके हिसाब से होगा क्या, इसके हिसाब से पुरानी पोजीशन पहले आपकी क्लोज होगी जो भी आपकी बाय थी, और अगर वहां से सेल आया है तो ऑटो में सेल डल जाएगा और नई पोजीशन सेल की ऐड हो जाएगी। इस तरीके से आपका फुल्ली ऑटोमेशन चलता रहेगा। तो मैं अभी आपको लाइव डेमो तो दिखा नहीं सकता, बट आप इस चीज़ को समझ सकते हो कि मैंने क्या बताया, क्योंकि लाइव डेमो के लिए बैलेंस होना चाहिए कि जिससे पुरानी पोजीशन कटे और नई पोजीशन ऐड हो। तो अभी इतना फंड है नहीं, एक बार मैं फंड चेक कर लेता हूँ। ट्वेंटी टू रुपीज़ है, ये मेरा अकाउंट नहीं है, एक यूज़र का अकाउंट है, मेरे फ्रेंड है जो उनका अकाउंट है, तो इसमें एक शेयर भी नहीं आएगा, नहीं तो मैं इस पर भी आपको लाइव डेमो दिखा देता। अभी हमने अलर्ट्स ऑफ कर दिए थे जिसकी वजह से ऑर्डर नहीं जा रहे, I hope आपको पता होगा। एंड मैं फिर से चलता हूँ, मैं अलर्ट्स को एक्टिवेट कर देता हूँ। अभी भी ऑर्डर नहीं जाएंगे क्योंकि Chartink जो मेरा डैशबोर्ड है मैंने इनएक्टिवेट कर रखा है, इसे भी एक्टिवेट कर देता हूँ। तो जैसे आपको दिखाया था मैंने दस ऑर्डर आ चुके हैं। अब वेट करते हैं हम अगले अलर्ट्स का। तो आप यहाँ टाइम भी देख सकते हो, जो लास्ट अलर्ट्स आया था वो पंद्रह बज के दो मिनट ग्यारह सेकंड पे आया था, इसका मतलब तीन बज के दो मिनट ग्यारह सेकंड पे आया था। अब वेट करते हैं, जैसे ही कोई अलर्ट्स आएगा ऑटोमेटिक फिर से ऑर्डर लगा देगा। तो ये लास्ट एक और मैं आपको दिखा रहा हूँ जिसके अंदर अभी आपके टेन ऑर्डर लगे हैं। तो वेट करते हैं हम एक सिग्नल के आने का। और I think मेरे को जैसे मैंने बताया, मेरे को भी Chartink यूज़ करना नहीं आता, मुझे लग रहा है इसे एक्टिवेट करने से सिग्नल प्रोवाइड होने लग जाएंगे, I hope होने लग जाएंगे। बट मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूँ Chartink प्लेटफॉर्म आपको बहुत अच्छी तरीके से यूज़ करना आता है। अगर आपको Chartink प्लेटफॉर्म भी यूज़ करना नहीं आता तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगी आपको ऑटोमेशन ट्रेडिंग करना। अच्छा, दूसरी चीज़, आपको हमारे सिस्टम को ऑन रखने की जरूरत नहीं है। आप जब सुबह मॉर्निंग में एपीआई कनेक्ट कर देते हो आपके ऑर्डर लगने लग जाएंगे। अब ये देखिए एक सिग्नल आया पंद्रह बज के छः मिनट नौ सेकंड पे। अगर आप देखोगे पहले मेरे दस ऑर्डर थे, अब बारह ऑर्डर हो गए। इस सिग्नल के अंदर मेरे पास दो स्टॉक आए, जो मेरे पास मेरी लिस्ट में थे, आए तो तीन होंगे पर मेरी लिस्ट में दो थे, तो उन दोनों पे एक एक क्वांटिटी का इनने ऑर्डर लगा दिया। I hope आप समझ पा रहे होंगे मैं क्या कह रहा हूँ। तो thank you for watching this video. इससे पहले भी मैंने प्ले लिस्ट के अंदर कुछ वीडियो डाल रखी है, वो भी देख लीजिएगा, chartink की आपके काम आएगी। And thank you for this video. अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे WhatsApp कर सकते हो, Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हो। Thank you for watching this video and bye.
Come take my hand and see the world around you. The time is right, just let the light surround you. And step by.